ऐसे वह में सॉलेशन चप्टर 16 साउंड वेव क्वेशन नुबर 67 अब बुलेट पास यह बुलेट है जिसका स्पीड दे रहा है टू टू 0 मीटर सेकंड और यह इस परसन को पास करती है तो थे डियर फेक्टि ओंव स्पीड बुलेट बुलेट यह जब पॉलेट आ रही थी तब इसको मान लो परसन को सुनाए दी वो नू अडैसन दी ऩशतिए और बुलेट पास हो गई परसन को परसन से आगे चली गई तब इसको मानलो frequency new B dash होने दी तो इनका fractional change क्या है यानि आपको find क्या करना है new B dash minus new A dash upon new A dash find करना यह आपको find करना fractional change पुछा है तो अपने को sign का को मतलब नहीं तो mode लगा यह अपने को find करना है ठीक है तो सबसे पहले अपने को new A और new B-find करना पड़ेगा तो पहले आपको apparent frequency क्या होती वो निकालता है apparent frequency होती वी plus minus velocity of observer upon V speed of sound plus minus velocity of source into frequency produced by source यह आपका apparent frequency होती अब देखो जब मैं एक ही बात करता हूं तो एक के ओपर formula बनाते हैं तो यह V तो शियर आएगा speed of sound ओके अब यहां पर observer कौन यह है यह विचार का रेस्ट में है रेस्ट में है तो यह 0 आगिया ओके अब source कौन है यह एक के उपर जो बूलेट वो यह V और observer तो रेस्ट में है और यह source है और source के इस person से दूर जा रहा है observer से दूर जा रहा तो observer को क्या होगा कम सुनाए देगा कम frequency सुनाए देगी कम frequency सुनाए देगी इसका मतलब denominator क्या होगा ज्यादा होगा यहां यहां प्लस VS आएगा और into new आएगा राइट ओके value करते हैं इन दोनों में यहां पर value किया है अपने पास 330 upon 330-330-220 कितना होता है 330-220 10 right into frequency कितना है new यही है कुछ गलत किया 330-330-220 sorry 110 होगा ओके यहां पर चेक करो यहां पर क्या आता है 330 और 330 यह 550 हो जाएगा into new राइट तो यह आपके पास आगिया 00 cancel 3 new आगिया और यह कितना आ रहा है 3 by 5 new आगिया यह आपको यह new B डेश और new A डेश आगिया आपके पास अब value पूट कर दो इस equation में इस equation value करते है अपने पास तो new B डेश कितना है 3 by 5 of new और यह कितना है 3 times of new upon 3 times of new तो new cancel out solve करते है कितना आएगा 5 15 3 minus 15 upon 15 राइट ओके यानि कि 12 by 15 यानि कि यह 4 by 5 यानि कितना जाएगा 0.8 आजाएगा कितना आएगा 0.8 fractional change किया आएगा 0.8